जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV INDIA. आप अगर घूमने फिरने के शौकीन हैं लेकिन खर्चे के कारण आप अपना शौक पूरा नहीं कर पा रहे हैं तो अब फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। आपके लिए एक खुशखबरी है, अब मोदी सरकार आपके घूमने फिरने का सारा खर्च उठाएगी।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
सुनकर आपको ताज्जुब जरूर हो रहा होगा, लेकिन ये सच है। तो चलिए आपको बताते हैं कि कैसे आप सरकार की इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। दरअसल इसके लिए आपको केवल ये करना होगा कि आप घूमने का प्लान बनाएं, उसके लिए ध्यान रखें कि वो सभी पर्यटन स्थल भारत के ही होने चाहिए। इतना ही नहीं, आपकी घूमने फिरने का खर्च तभी केंद्र सरकार उठाएगी जब आप साल भर में कम से कम देश के किन्हीं 15 पर्यटन स्थलों की यात्रा पूरी किए होंगे, यानी कि एक साल में कम से कम 15 घरेलू पर्यटन स्थलों की यात्रा करनी होगी। इसके बाद ऐसे यात्रियों को पर्यटन मंत्रालय की वेबसाइट पर इन यात्राओं से जुड़ी फोटो भेजनी होगी। गौरतलब है कि इस क्रम में केंद्र सरकार ने पर्यटन मंत्रालय के माध्यम से भारतीय पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए पर्यटन पर्व अभियान चला रही है। इसी पर्यटन पर्व के तहत केंद्र सरकार ये सुविधा दे रही है। इसका लाभ उठाने के लिए यात्रियों के लिए कुछ शर्तें भी रखी गई है, जिसमें एक शर्त यह है कि ऐसे लोगों को अपने राज्य से बाहर पर्यटन स्थलों की यात्रा करनी होगी। पिछले दिनों ओडिशा में केंद्रीय मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने एक कार्यक्रम में यह जानकारी दी थी। यह जानकारी उन्होंने ओडिशा सरकार द्वारा कोणार्क में फिक्की के साथ मिलकर आयोजित 2 दिवसीय राष्ट्रीय पर्यटन सम्मेलन में समापन समारोह में दी थी। इसके साथ ही आपको पता होगा कि 73वें स्वाधीनता दिवस पर ऐतिहासिक लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घरेलू पर्यटन क्षेत्र में सुधार की विशाल संभावनाओं का उल्लेख करते हुए आह्वान किया था कि 2022 तक देश में कम से कम 15 पर्यटन स्थलों का भ्रमण करें। पीएम मोदी ने कहा था कि भारत में देखने को बहुत कुछ है, यदि घरेलू पर्यटन बढ़ेगा तो विदेशी सैलानियों की संख्या भी बढ़ेगी। पीएम मोदी ने कहा था कि मैं जानता हूं लोग छुट्टी मनाने विदेश यात्रा पर जाते हैं, लेकिन क्या हम 2022 तक, जो हमारी स्वाधीनता की 75वीं वर्षगांठ का वर्ष है, अपने ही देश में कम से कम 15 पर्यटन स्थलों की यात्रा करने के बारे में सोच सकते हैं। खैर, इसी बीच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अनुसार मोदी सरकार के सत्ता में आने के बाद भारत में पर्यटन के क्षेत्र में काफी सुधार हुआ है। डब्ल्यूईएफ की यात्रा और पर्यटन संबंधी रिपोर्ट 2017 की रैंकिंग में भारत ने 12 अंकों की लंबी छलांग लगाई है। भारतीय टूरिज्म की रैंकिंग 52वें पायदान से ऊपर चढ़कर 40वें पायदान पर पहुंच गई है। जहां 2013 में भारत 65वें स्थान पर था, वहीं 2015 में 52वें नंबर पर आ गया और महज 1.5 साल के भीतर 12 अंकों की छलांग लगाता हुआ 40वें पायदान पर जा पहुंचा है।